हेलो गाइस, मैं मनीष स्वागत करता हूं आप सबको एक नया वीडियो में। आज हम लोग इसमें जानने वाले हैं ms word के insert tab के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको insert tab बताने वाले हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपको बताएंगे इक्वेशन और symbols के बारे में। इक्वेशन और सिम्बॉल में हम लोग जैसे मान लिया जाए कोई आपको अगर मैथमेटिक्स का कोई word लिखना हो या फिर आप कोई symbols आप डिज़ाइन करना चाहते हैं ms word में, तो फिर आप कैसे कर पाइएगा। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं यहाँ से। सबसे पहले हम लोग सिम्बॉल बटन पे आएंगे। यहाँ से आपको insert tab पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस स्क्रीन पे दिखेगा। उसके बाद हम लोग सिम्बॉल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से चले जाएंगे मोर सिम्बॉल पे। मोर सिम्बॉल पे जाने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके स्क्रीन पे दिखने लगेगा। एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पे आपको जाना है, ये वाला ऑप्शन जो आपको फॉन्ट का दिख रहा है, इस फॉन्ट में आपको सबसे नीचे चले जाना है। यहाँ पे आपको वेडिंग से रिलेटेड कुछ ऑप्शंस दिखेंगे या फिर कोई भी हो ऑप्शंस आप यहाँ से चूज़ कीजिएगा, उसके हिसाब से आपका यहाँ से symbols डिज़ाइन चेंज होंगे। जैसे मान लिया जाए यहाँ पे मैंने एक सिम्बॉल से सपोज मैंने सेलेक्ट किया तो उसके हिसाब से यहाँ पे डिज़ाइन मेरे चेंज हो गए। अब ये जो है फॉन्ट आप चेंज करके यहाँ पे देखिए अलग अलग symbols और डिज़ाइन आप यहाँ से आप इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपको ये वाला शेप चाहिए तो आपने ये शेप यहाँ से या फिर ये शेप यहाँ से सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद इंसर्ट बटन पे क्लिक किया और यहाँ से क्लोज कर लिया। ये सिम्बॉल आपको स्क्रीन पे दिख जाएंगे। इसको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद होम टैब पे जाना है और ये जो आपका फॉन्ट साइज़ के लिए बड़ा वाला या कंट्रोल के साथ आप ग्रेटर देन भी यूज़ कर सकते हैं। यूज़ कीजिएगा तो ये symbols आपके काफ़ी बड़े हो जाएंगे। देखिए दोस्तों, कुछ इस तरह का डिज़ाइन आपके पास, देखिए दोस्तों जो चीज़ है वही चीज़ आज आपको दिख रहा है। तो ये चीज़ आपको देखने को मिल जाएगा, जिसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं ऐसे यहाँ से, और फिर से इसको आप छोटा कर सकते हैं। तो इस तरह से आप सिम्बॉल यूज़ कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे symbols हैं, मैं कुछ और भी symbols आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। फिर से इंसर्ट बटन पे क्लिक करेंगे, सिम्बॉल पे चले जाएंगे और यहाँ जो रिसेंट हम यूज़ करेंगे वो सिम्बॉल मुझे रिसेंटली वाला यहाँ पे दिख जाएगा। फिर से हम लोग मोर सिम्बॉल पे जाएंगे और यहाँ से और भी symbols मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप का भी सिम्बॉल आ जाएगा आपके पास। तो यहाँ से मैंने एक सिम्बॉल लिया, सपोज इंसर्ट किया और क्लोज कर दिया, सिम्बॉल फिर मेरे पास आ गए। इसको सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद होम टैब पे जाएंगे और यहाँ से साइज़ इंक्रीज़ करेंगे, ये symbols आपके पास बड़े हो जाएंगे आपका। और यहाँ से आप नंबर्स वगैरह भी टाइप कर सकते हैं एज लाइक कोई भी, ठीक है। तो इस तरह से आप सिम्बॉल यूज़ कर सकते हैं। इसमें और सारे भी symbols हैं, आप जब वर्क कीजिएगा तो यहाँ पे जा करके आप चूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको सारे symbols मिल जाएंगे, यानी जितने भी symbols की आपको ज़रूरत पड़ती है, जो भी आप कंप्यूटराइज word में symbols जो भी आप देखते हैं वो सारे यहाँ पे डिज़ाइन आपको नज़र आ जाएंगे। यहाँ से अगर नहीं आ रहा है तो फॉन्ट यहाँ से आप चेंज करने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ से जैसे फॉन्ट चेंज कीजिएगा वैसा symbols आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो ये रहा ऑप्शन आपका symbols का।
अब हम लोग जानेंगे इक्वेशन के बारे में। अगर मान लीजिए जाए मैथमेटिकल फंक्शंस के रिलेटेड आप कोई काम कर रहे हैं या फिर साइंस का कोई टॉपिक्स आपको अगर लिखना है पेज में, तो उसके लिए हम लोग इक्वेशन यूज़ करते हैं। इक्वेशन में जाएंगे, यहाँ से इक्वेशन पे क्लिक करेंगे, इक्वेशन का एक बॉक्स आ जाएगा। यहाँ आपको डिज़ाइन का एक ऑप्शन ऑटोमेटिक दिख जाता है इक्वेशन टूल्स के लिए। अब यहाँ पे जैसे मान लीजिए हमको लिखना है root under one forty four, right, तो फिर कैसे लिख पाएंगे? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको symbols के बहुत सारे फॉन्ट्स खुल करके आ गए हैं जिसको आप यूज़ कर सकते हैं आसानी से। जैसे मान लीजिए हमको रूट लिखना है तो मैंने यहाँ से रूट टाइप किया 144, राइट, 144 मैंने यहाँ से टाइप कर लिया। तो इस तरह से आप symbols यूज़ कर सकते हैं, इक्वेशन यूज़ कर सकते हैं। फिर से हम लोग यहाँ से इक्वेशन पे चले जाएंगे और यहाँ से भी बहुत सारे equations के ऑप्शंस आपको दिख रहे होंगे। तो यहाँ से जो भी इक्वेशन आप लेना चाहते हैं यहाँ से भी आप इक्वेशन का एक डिज़ाइन ले सकते हैं। जैसे मैंने ये इक्वेशन ले लिया, तो एज लाइक फॉर, तो इस तरह से आप यहाँ पे इक्वेशन यूज़ कर सकते हैं। इसमें और सारे भी डिज़ाइन आपको मिल जाएंगे। जैसे मैंने कर्सर यहाँ रखा और ये वाला डिज़ाइन सपोज मैंने ले लिया, एक सेकेंड, हाँ, इसको बैक किया मैंने, एक बार बाहर निकल गया मैं। फिर से मैं इंसर्ट बटन पे गया, यहाँ से इक्वेशन बटन के इस पॉइंट पे क्लिक किया, यहाँ से कुछ इस तरह के इंटरफेस आ जाएंगे। इसमें से जो भी equations आपको चाहिए, जैसे ए प्लस बी का A plus B equal to A square equal to C square as like for design, ये एज लाइक डिज़ाइन है। इसमें आपको आप लेकर के जैसा मान लिया जाए आपने ये सिम्बॉल ले लिया और उसके जगह आपको कुछ दूसरा लिखना है तो आप आसानी से लिख सकते हैं, इसमें कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगा। जैसे आपको बट्टा में कुछ लिखना है, आपने बट्टा में लिखने के लिए ये symbols ले लिया सपोज फॉर एग्जाम्पल, तो और सब चीज़ की ज़रूरत नहीं है तो यहाँ से आप उस सबको हाइड कर दीजिए, ख़त्म कर दीजिए, और जिसकी ज़रूरत है आप वो चीज़ सिर्फ यूज़ कीजिए। जैसे हमको सिर्फ लिखना है पाँच बटे दस, तो मैं और सारे चीज़ की ज़रूरत मुझे नहीं है, तो यहाँ से मैंने बैक कर दिया, बैक करके यहाँ से हटा दिया सारे चीज़ को, राइट। अब यहाँ पे मैंने टाइप कर लिया फाइव, तो इस तरह से फाइव बाई टेन टाइप करना है या फाइव बाई टू टाइप करना है, तो यहाँ से मैंने यहाँ से टू या थ्री जो भी है मैंने यहाँ से टाइप कर लिया। तो ये कुछ इस तरह का डिज़ाइन आ गया। तो हम यहाँ से डिज़ाइन ले सकते हैं, अदरवाइज़ आप जो भी word लिखना चाहते हैं उसमें आप मॉडिफाई कर सकते हैं। तो इसको बोलते हैं हम लोग symbols ऑप्शन है। इसमें बहुत सारे ऑप्शंस है। अगर नया कुछ लेना है तो इंसर्ट न्यू इक्वेशन पे जाइएगा, यहाँ से आपको दिख जाएंगे, यहाँ से फैक्टर्स वगैरह दिख जाएंगे, यहाँ से मैट्रिक्स वगैरह दिख जाएंगे, रूट वगैरह दिख जाएंगे, ब्रैकेट दिख जाएंगे, फंक्शंस दिख जाएंगे। ये सारे चीज़ आप यहाँ से ऑपरेटर्स है, मैट्रिक्स, ये सारे चीज़ आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। आपको जैसे भी डिज़ाइन में जो कुछ भी लिखना है, जैसे बटा में लिखना है तो आप यहाँ से भी लिख सकते हैं। यहाँ से जैसे मैंने मान लीजिए मैंने ये डिज़ाइन ले लिया, हमको आप दस बटा दो लिखना है, राइट, तो मैंने इसको साइड किया, यहाँ से यहाँ पे वन जीरो टाइप किया, राइट, तो ये दस बटा दो। तो इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं इंसर्ट का इक्वेशन और सिंबल ऑप्शन। अब हम लोग जो अगला ऑप्शन जानने वाले हैं वो डेट एंड टाइम के बारे में जानने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं डेट एंड टाइम लगाने के लिए डेट एंड टाइम ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ये सिर्फ और सिर्फ स्टाइल्स है, इसमें जैसा भी स्टाइल आप चूज़ करना चाहते हैं वो स्टाइल आप चूज़ कर सकते हैं जो डेट एंड टाइम में आप लगाना चाहते हैं। तो जैसे मैंने ये स्टाइल एक चूज़ कर लिया, राइट, ओके बटन पे क्लिक किया, तो जो सिस्टम का डेट एंड टाइम जो आपको नीचे शो करता है वही डेट एंड टाइम कुछ ऐसे भी आपको यहाँ पे भी शो कर जाएगा। तो आप डेट एंड टाइम अगर रिसेंटली लगाना चाहते हैं अपने पेज में तो ये डेट एंड टाइम ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हैं। एक ऑप्शन है सिग्नेचर लाइन का, आप सिग्नेचर लाइन लगाना चाहते हैं अपने बॉक्स में तो सिग्नेचर लाइन पे जाकर क्लिक करेंगे, फिर ओके करेंगे, यहाँ से सिग्नेचर लाइन बॉक्स आ जाएगा आपके पास। आप इसे जितना छोटा बड़ा करना चाहें उतना छोटा बड़ा कर सकते हैं। आप इसे मूवमेंट भी दे सकते हैं, एक जगह से दूसरे जगह आप इसे उठा करके भी ले जा सकते हैं। तो ये हम लोग सिग्नेचर लाइन लगाने के लिए इसका यूज करते हैं सिग्नेचर लाइन का।
अगला ऑप्शन है हम लोगों का क्विक पार्ट्स के बारे में मैं कुछ बता दूं। क्विक पार्ट्स कैलकुलेशन के लिए यूज़ किया जाता है। उसके लिए हमें टेबल बना करके सपोज मान लिया जाए कि मैंने एक डाटा तैयार किया, इसमें मैंने एक टाप टाइप किया लेटर, जैसे फाइव टाइप किया, इसमें मैंने टाइप किया सपोज ट्वेंटी, और दोनों को कैलकुलेट करके इसमें यानी गुना करके लाना है। तो हम इक्वेशन का यूज़ आसानी से कर सकते हैं। हम यहाँ पे इंसर्ट में चले जाएंगे, क्विक पार्ट्स पे चले जाएंगे, क्विक पार्ट्स पे जाने के बाद यहाँ से फील्ड पे जाएंगे, फार्मूला पे जाएंगे और यहाँ पे मैं एक फार्मूला लिखूंगा is equal to product left. इसका और सारे भी काम है जो हम लोग जानेंगे। यहाँ पे टाइप कीजिएगा आप is equal to P R O D U C T product और ब्रैकेट टाइप कीजिएगा, फिर टाइप कीजिएगा L E F T, right. Left हम इसलिए टाइप किए क्योंकि कैलकुलेट करके इसको लेफ्ट साइड में लाना है, और ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो देखिए दोनों में कैलकुलेशन होकर के यानी गुना होकर के यहाँ आ गया। तो इस तरह से आप क्विक पार्ट्स भी यूज़ कर सकते हैं जो आप रिपोर्ट वगैरह बनाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। तो अगर आप रिपोर्ट बनाना चाहते हैं तो आप क्विक पार्ट्स ऑप्शन आसानी से यूज़ कर सकते हैं फॉर रिपोर्ट तैयार करने के लिए। आगे ऑप्शन हम लोग जानेंगे word art के बारे में। तो word art पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ से कोई भी एक डिज़ाइन आप चूज़ कर सकते हैं और यहाँ पे कोई मैटर आप लिख सकते हैं। जैसे मैंने मान लिया जाए एक word लिख लिया C O M P U T E R computer, एक word मैंने टाइप किया। इसका साइज़ हम यहाँ से बड़ा कर लेंगे, राइट, यहाँ से पकड़ेंगे और कॉर्नर से हम थोड़ा साइज़ बड़ा कर लेंगे। इसको हम पकड़ेंगे और यहाँ से होम टाइप पे चले जाएंगे। होम में जाने के बाद यहाँ से हम लेटर का साइज़ भी बड़ा कर सकते हैं। तो इस तरह से आप डिज़ाइन कर सकते हैं फॉर कोई भी पोस्टर वगैरह डिज़ाइन करने के लिए। उसके बाद आप फॉर्मेट मेन्यू पे चले जाइएगा तो यहाँ से भी बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं इसमें डिज़ाइन में आपको चेंज करने के लिए। जैसे यहाँ से बहुत सारा स्टाइल आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यहाँ से इसके अंदर शैप्स वगैरह कलर वगैरह भी फिल कर सकते हैं। यहाँ से आप टेक्स्ट डिज़ाइन बदल सकते हैं कि किस स्टाइल में आपको लिखना है टेक्स्ट। यहाँ से आप बहुत सारे शैडो वगैरह लगा सकते हैं, थ्री डी इफेक्ट भी लगा सकते हैं, जैसे ऐसे लिखना है या फिर इस प्रकार का। तो आप यहाँ से थ्री डी भी रोटेशन यूज़ कर सकते हैं जैसे आपको स्टाइल में आप उसको रखना चाहते हैं, ठीक है। आ, उसके बाद भी यहाँ ट्रांसपेरेंट का भी ऑप्शन है, इस तरह से कुछ घुमा सकते हैं। जैसे रोटेबल आपको कोई सर्टिफिकेट वगैरह के लिए डिज़ाइन करना है तो इस तरह का डिज़ाइन किया जाता है जो आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं इस तरह का, तो आप यहाँ से भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें बहुत सारे आउटलाइन शैप्स कलर भी फिल कर सकते हैं आउटलाइन का। यहाँ से शैप्स इफेक्ट भी ले सकते हैं, बहुत सारे इफेक्ट्स है, डिज़ाइन है जो आप यूज़ कर सकते हैं, थ्री डी रोटेबल, तो ये सब आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसको बोलते हैं हम लोग word art ऑप्शन, जिसमें आप थ्री डी टेक्स्ट लिखने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद एक ऑप्शन आता है ड्रॉप कैप का, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। इसके बारे में हम लोग जानते हैं ड्रॉप कैप का क्या यूज़ है। तो ड्रॉप कैप करने के लिए सबसे पहले आपको कुछ मैटर टाइप करना होता है, राइट। जैसे मान लीजिए जब मैंने एक मैटर टाइप कर लिया, सपोज मैं कॉपी पेस्ट कर ले रहा हूँ, राइट। यहाँ से word को सारे को सेलेक्ट करना है और आपको ड्रॉप कैप पे जाना है। इसमें दो स्टाइल है, एक ये स्टाइल एक है। इंग्लिश न्यूज़पेपर में आप देखते होंगे किस तरह का डिज़ाइन में word लिखे होते हैं। जो सबसे फर्स्ट लेटर होता है वो कुछ इस तरह का बड़ा हो जाता है, इसको हम लोग बोलते हैं ड्रॉप कैप ऑप्शंस। तो ड्रॉप कैप के लिए आप यूज़ कर सकते हैं आसानी से, जैसे इंग्लिश न्यूज़पेपर वगैरह लिखना है, चाहे हिंदी न्यूज़पेपर वगैरह लिखना है या फिर कोई बुक लिखना है, तो उसमें ये सब चीज़ ज़्यादा यूज़ किया जाता है। उसके बाद टेक्स्ट बॉक्स की ऑप्शन आता है, जो आप बॉक्स यानी टेक्स्ट के अंदर जो टेक्स्ट लिखिएगा वो बॉक्स के अंदर लिख सकते हैं कुछ इस प्रकार का। तो इस प्रकार का अगर आपको टेक्स्ट कोई टाइप करना होता है तो आप टेक्स्ट बॉक्स आसानी से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से फॉर्मेट पे जाएंगे, इसमें हम कलर भी फिल कर सकते हैं, जैसे आउटलाइन कलर हम चेंज कर सकते हैं इसका, शैप्स वगैरह भी आप इसका भी चेंज कर सकते हैं, जैसे रोटेबल वगैरह करना होगा तो आप इसका भी डिज़ाइन ऐसे चेंज कर सकते हैं। इसको आप बड़ा छोटा कर सकते हैं आसानी से, जितना बड़ा छोटा करना होता है, ठीक है। तो ये हम लोग होता है आपका टेक्स्ट बॉक्स के, टेक्स्ट बॉक्स कोई भी चीज़ हम वो टेक्स्ट बॉक्स के अंदर लिखना पड़े तो इसका हम यूज़ आसानी से कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही, फिर हम लोग जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह का वीडियो लेकर के हम आपके लिए हमेशा आते रहते हैं। ओके, थैंक यू, जय हिंद।